So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज इस वीडियो में बात होंगी IOC और REC limited के बारे में। और गाइस यहाँ पर अगर देखें इन दोनों शेयर्स के साथ साथ हम एक dividend स्टॉक को भी डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर अगर देखें IOC में 2030 तक यहाँ पर काफ़ी बड़े टारगेट शेयर कंपनी रख रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर अगर देखें इसके share price पे काफ़ी तगड़ा इम्पैक्ट पड़ सकता है और जो आपका प्रॉफिट है ऑलमोस्ट यहाँ पर डबल हो सकता है। और गाइस REC में भी कुछ गुड न्यूज़ है, उन्हें भी हम डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक देखना। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो गाइस IOC अगर देखो तो एक बिल्कुल dividend शेयर भी इसे कहा जाता है। अभी भले ही इसने dividend नहीं दिया हो, बट यहाँ पर अगर देखें ईयर मिड में यहाँ पर हमें dividend मिल जाता है। सो यहाँ पर अगर आप देखो तो स्टॉक ने हमें क्लोजिंग दी 79.05 रुपीज़ के अराउंड। यहाँ पर गिरावट नजर आई है 0.45 रुपीज़ के अराउंड। वही अगर देखें तो 0.57% के बेसिस पे शेयर हमें गिरता हुआ नजर आया है। यहाँ पर अगर देखें फाइव डेज के टाइम फ्रेम पर भी स्टॉक में हमें बिल्कुल गिरावट नज़र आ रही है, बट हम अभी भी उम्मीद कर रहे हैं कि स्टॉक में हमें एक सपोर्ट मिल जाए। तो गाइज यहाँ पर स्टॉक में बिल्कुल एक बड़ा सपोर्ट यहाँ पे हमें मिलने वाला है। तो इसके लेवल्स को जब डिस्कस हम करेंगे तब हम इस यहाँ पर हम उस लेवल को यहाँ पे देखने वाले हैं। यहाँ पर अगर देखिए गाइस तो 30 पैसे तक की बढ़त आपको देखने को मिलेगी 0.38% के बेसिस पे। वन मंथ के टाइम फ्रेम पर अगर आप देखो तो बिल्कुल गिरावट है, 3.20 रुपीज़ तक की गिरावट 3.89% के बेसिस पे। और वही अगर देखें सिक्स मंथ में तो स्टॉक में एक अच्छा मोमेंटम नज़र आया है। यहाँ पर अगर देखें कहीं ना कहीं स्टॉक में बढ़त है और हमें लग रहा है कि यहाँ पर ये सपोर्ट लेने की कोशिश करेगा। यहाँ पर आप देखोगे तो सपोर्ट आपको नजर आएगा, यहाँ पर भी सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट है और हमें लग रहा है कहीं ना कहीं कि ये इस पर्टिकुलर रेंज पे भी सपोर्ट लेगा और यहाँ से एक अच्छा जंप लगा सकता है और नाइन्टी रुपीज़ के अराउंड के टारगेट्स आपको मिल सकते हैं। हालांकि नाइन्टी रुपीज़ का टारगेट मैं कम बोल रहा हूँ, यहाँ पर काफ़ी बड़े जो फर्म्स हैं उनकी ओर से बड़े टारगेट्स यहाँ पर दिए गए। और सिक्स मंथ पे अगर देखिए गए एवरेज रिटर्न्स जो इसके रहे हैं वो फाइव पॉइंट नाइन्टी रुपीज़ के अराउंड के रहे हैं। एट पॉइंट जीरो सेवन परसेंट के बेसिस पे आपको ये ग्रोथ देखने को मिल जाएगी। सो यहाँ पर अगर देखें गाइस, जैसे मैंने बताया कि, अ, ट्वेंटी थर्टीन तक यहाँ पर काफ़ी तगड़े, अ, मोमेंटम्स, काफ़ी बड़े टारगेट्स यहाँ पे रखे गए हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे Indian PSU refiners to set up one lakh thirty seven thousand T P A green hydrogen facility by twenty three. तो गाइज यहाँ पर अगर देखें तो IOC में हमने पहले भी डिस्कस किया है, जैसे आपको पता ही है क्रूड ऑयल, ऑयल में जो ये सेक्टर है यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशंस हमें देखने को मिले हैं। रशिया यूक्रेन की वॉर के कारण जो प्राइजेस अपसाइड डाउन हुए हैं, काफ़ी तगड़ा इम्पैक्ट पड़ा है उनकी वजह से इसके share price पे। और अभी अगर आप बात करें, अभी अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देखोगे तो IOC जो है बिल्कुल फोकस कर रही है ग्रीन एनर्जी के ऊपर, ग्रीन हाइड्रोजन एनर्जी के ऊपर, और यहाँ पर ये बिल्कुल one lakh thirty seven thousand T P A green hydrogen facility को इंक्रीज़ करने वाले हैं ट्वेंटी थर्टी तक। तो ये काफ़ी बड़ी न्यूज़ है। और यहाँ पर अगर देखें दो बड़ी कंपनियों के साथ टाइप यहाँ पर होने वाला है, रीन्यू पावर के साथ और एल एन टी के साथ। सो गाइस एल एन टी आपको पता ही है ऑलरेडी अपने आप में काफ़ी बड़ी ये कंपनी है, और इन दोनों कंपनियों के साथ रीन्यू और एल एन टी ध्यान रखना है गाइस, बिल्कुल IOC इनके साथ टाई अप करने वाली है। और बिल्कुल यहाँ पर बड़े इन्होंने यहाँ पर अपने विजन्स रखे हैं और बिल्कुल गाइस 137 किलो टन्स पर एनम यहाँ पर कैटी कैटी फी ग्रीन हाइड्रोजन फैसिलिटी यहाँ पर बढ़ने वाली है। तो ये काफ़ी बड़ा अनाउंसमेंट यहाँ पर किया गया है IOC की ओर से। तो देखना होगा कल इस न्यूज़ का क्या इम्पैक्ट पड़ता है शेयर, इसके शेयर प्राइस पे क्या है, शेयर बढ़ता है या फिर डाउन जाता है। वही अगर आप देखते हो तो बिल्कुल Indian Oil Corporation में यहाँ पर शेयर खान की ओर से कई बड़े टारगेट्स दिए गए। जैसे मैंने यहाँ पर वीडियो की स्टार्टिंग में बताया कि स्टॉक में कई बड़े मोमेंटम्स नज़र आ सकते हैं, भले ही हम छोटे टारगेट दे रहे हो बट बड़े फर्म्स की ओर के बड़े टारगेट यहाँ पर मिले हैं। जैसे शेयर खान की ओर से आप देख सकते हो नाइन्टी टू रुपीज़ के अराउंड का टारगेट है। प्रभुदास लीलाधर की ओर से यहाँ पर one hundred and twenty five rupees का अराउंड का टारगेट है और एस सिक्योरिटीज़ की ओर से यहाँ पर वन ट्वेंटी रुपीज़ का टारगेट आपको देखने को मिलेगा। और यही से जो शेयर है बिल्कुल यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि बड़े सपोर्ट ये ले रहा है, तो बिल्कुल यहाँ पर आगे लेवल्स में क्रिएट बताने वाला हो। यहाँ पर अगर आप देखो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स की ओर से हंड्रेड परसेंट लोग बाय के लिए कह रहे हैं, तो यहाँ पर ये भी चीज़ हमें पॉजिटिव नज़र आती है। और कहीं ना कहीं यहाँ पर ये चीज़ नेगेटिव ये है कि यहाँ पर इसका लेवल स्टॉक में पहले बिल्कुल एक falling wedge type pattern create हो रहा था, ऊपर से स्टॉक में रिजेक्शंस मिल रहे थे, नीचे से स्टॉक में सपोर्ट हमें देखने को मिल रहे थे। यहाँ पर आप देख सकते हो रिजेक्शन है, नीचे से सपोर्ट आपको नजर आएंगे। इसी के बेसिस पे अगर देखें तो स्टॉक में हमें फॉल देखने को मिला। यहाँ पर अगर आप देखोगे गाइस तो स्टॉक में ये जो लेवल है यहाँ पर पहले ये सपोर्ट लेके ऊपर की ओर गया, फिर उसके बाद एक ब्रेकडाउन हमें देखने को मिला, उसके बाद फिर से शेयर में एक फॉल देखने को मिल सकता है। तो ये जो लेवल है यहाँ पर हम इसे और थोड़ा क्लोज जाके देखेंगे तो यहाँ पर आप देखो तो बिल्कुल एक रेंज क्रिएट हो रही है और यहाँ पर एक ब्रेकडाउन आपको नज़र आएगा। तो बिल्कुल एक राइजिंग वेज टाइप चैनल है और इसी के साथ स्टॉक में एक ब्रेकडाउन नज़र आ रहा है और यहाँ से फॉल क्रिएट हो सकता है। सो यहाँ पर अगर देखें थर्टी मिनट के चार्ट फ्रेम पर भी एक बड़ा फॉल क्रिएट हो रहा है। यहाँ पर अगर देखा जाए गाइस तो स्टार्टिंग में, मंथ के स्टार्टिंग में स्टॉक में यहाँ पर सपोर्ट के बाद काफ़ी बड़ा जंप देखने को हमें मिला। उसके बाद अगर देखें तो यहाँ से सपोर्ट देखने को मिला, फिर यहाँ पर आया एक ब्रेकडाउन।
ब्रेकडाउन के बाद स्टॉक नीचे की ओर आया और यही से सस्टेन करके सीधा फॉल हमें देखने को मिल रहा है और यहाँ से भी यही गिरावट देखने को मिल सकती है। सो इस गिरावट के लिए इसे इस रेंज को ब्रेक करना होगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये रेंज है, इसे ब्रेक करना होगा, फिर यहाँ पर फॉल कंटिन्यू होगा और ये भी एक रेंज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। और फॉल अगर देखें कंटिन्यू होता है तो सेवेंटी सेवन रुपीज़ के अक्रॉस यहाँ पर शेयर आता हुआ नज़र आएगा। ये कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। बट वही अगर आप देखो इसका जो दूसरा साइड है उसमें अगर आप देखोगे तो एक पैटर्न क्रिएट होता है जिसे हम यहाँ पर बिल्कुल एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न कह सकते हैं और इसी के बेसिस पर अपसाइड डाउन्स है। तो यहाँ पर गिरावट के बाद सडनली ये सपोर्ट लेके शेयर में बड़े लेवल अचीव हो सकते हैं। और यहाँ पर अगर देखेगा तो बड़े टाइम फ्रेम पर, बड़ा टाइम फ्रेम में कौन सा बोल रहा हूँ, डे वन का टाइम फ्रेम जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट है और यहाँ पर भी आपको सपोर्ट नजर आएगा। इन्हीं सपोर्ट के बेसिस पे अगर देखिए यहाँ पर भी एक बड़ा सपोर्ट नज़र आ सकता है और यहाँ से एक बड़ा जंप हमें स्टॉक में नज़र आने वाला है। तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर 85 84 रुपीज़ का लेवल भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर ये लेवल आपको बिल्कुल वन वीक के टाइम फ्रेम पर समझने वाला है, क्योंकि यहाँ से स्टॉक में एक बड़ा फॉल था, यहाँ से भी गिरावट थी, यहाँ से सपोर्ट है और यहाँ से भी सपोर्ट है। तो इसी के बेसिस पे अगर आप देखोगे तो यहाँ से हमें एक ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में जो मोतीलाल ओसवाल, प्रभुदास लीलाधर, शेर खान की ओर से जो बड़े टारगेट्स हमें मिले हैं वो बिल्कुल अचीव होंगे। नाइन्टी थ्री रुपीज़ के अक्रॉस ये शेयर जा सकता है। और यहाँ पर जो हमारे लॉन्ग टर्म के बेसिस पे जो टारगेट है वो 150 के अक्रॉस आपको देखने को मिलेगा। क्यों गाइस, तो यहाँ पर आप देखोगे तो 150 का ही ये लेवल है, इसी लेवल से यहाँ पर एक ह्यूज रिजेक्शन देखने को मिले थे और फिर उसके बाद 120 के लेवल के अराउंड यहाँ पर गिरावट आई थी। फिर यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद ये साइडवेज चला, ब्रेकआउट के बाद शेयर में सीधा 150 के अराउंड यहाँ पर लेवल अचीव हो गए। तो IOC की बात हमने कर ली, अब बात करेंगे REC लिमिटेड की। तो REC लिमिटेड अगर आप देखो गाइस तो बिल्कुल शेयर में 0.60 रुपीज़ के अराउंड की गिरावट है, 0.53% के बेसिस पे 113.45 रुपीज़ के अराउंड शेयर हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। इसमें एक न्यूज़ यहाँ पर दिखाई दे रही है, तो यहाँ पर आप देखो the market veteran said that the REC, REC को रैक भी कहा जाता है, is a no brainer and even after giving dividends it is still looking very attractive. तो गाइज यहाँ पर अगर देखें संजीव भसीन की ओर से REC के फ्यूचर के बारे में कुछ चीज़ें कही गई है। यहाँ पर अगर देखा जाए REC एक नो ब्रेनर कंपनी है और वही अगर देखें तो dividend देने के बाद यहाँ पर बिल्कुल ही अट्रैक्टिव नज़र आती है। इसकी जो सब्सिडरी सब्सिडरीज कंपनी है आपको पता ही होगा पी एफ सी, यहाँ पर फाइनली उसके रिजल्ट्स भी अनाउंस हो गए। रिजल्ट्स अच्छे हैं, आज उसमें एक अच्छी बड़ी अब बढ़त देखने को मिली है। तो बिल्कुल ये दोनों कंपनियों की मर्ज की बातें भी यहाँ पर चल रही हैं। तो कहीं ना कहीं दोनों ही कंपनी यहाँ पर प्रॉफिटेबल्स हैं, dividend यहाँ पर हर साल देती हैं।
और यहाँ पर अगर देखें 200 प्लस ये शेयर एक टाइम पे ट्रेड करता था, अभी अगर देखें तो बिल्कुल यहाँ पर बोनस के बाद स्टॉक का प्राइस डाउन गया है। तो यहाँ पर बिल्कुल संजीव भसीन का कहना है कि बड़े टारगेट्स अचीव हो सकते हैं, 120 के अक्रॉस से शेयर जा सकता है। और बाइंग के लिए उन्होंने कहा है वन हंड्रेड एंड इलेवन रुपीज़ के अराउंड, स्टॉप लॉस भी दिया है उन्होंने वन हंड्रेड एंड एट रुपीज़ के अराउंड। तो बिल्कुल आप इसमें चांस ले सकते हो। और बिल्कुल वॉल्यूम आज तगड़ा देखने को मिला है, तो कल पूरी उम्मीद है कि स्टॉक में एक अच्छा जंप हमें देखने को मिलेगा। और जो कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े हैं यहाँ पर अगर देखें eighty five rupees, eighty five percent लोगों के अराउंड यहाँ पर पॉजिटिव आपको नजर आएंगे, फिफ्टीन परसेंट लोग यहाँ पर आपको सेल करने के लिए कह रहे हैं। लेवल्स इंपॉर्टेंट है, तो लेवल्स अगर आप देखो तो लेवल्स को देखकर यही लगता है कि ये सपोर्ट ले रहा है, क्योंकि यहाँ से ऑलरेडी काफ़ी बड़े रिजेक्शंस हमें देखने को मिले थे। यहाँ पर ब्रेकआउट के बाद स्टॉक ऊपर गया और यहाँ पर फिर से हमें दो बार रिजेक्शन मिल गया। फिर यहाँ से स्टॉक में अगर देखें एक रेंज बनती है कुछ इस तरीके की, एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न हम इस कह सकते हैं। उसके बाद एक ह्यूज गैप डाउन हमें देखने को मिला। उसके बाद गाइज यहाँ पर जो ट्रेड लाइन बनाई है, जो यहाँ पर रिजेक्शन का रोल प्ले कर रहा था और वही यहाँ पर सपोर्ट का रोल प्ले कर सकता है और यहाँ से सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जाएगा। और जो टारगेट यहाँ पर हो सकता है 120 के अक्रॉस यानी 121 के आसपास यहाँ पर ये शेयर जा सकता है। यहाँ पर आप देखो तो रिजेक्शन है, फिर सपोर्ट लिया कंपनी ने, फिर रिजेक्शन नज़र आएगा, फिर सपोर्ट नज़र आया। तो इन्हीं के बेसिस पे अगर देखें तो कल के दिन यहाँ पर हमें ऑलरेडी इस पर्टिकुलर रेंज पे ब्रेकआउट मिला है। तो यही से स्टॉक में अगर आप देखो तो बिल्कुल ऊपर के लेवल अचीव होने वाला है। कल वन हंड्रेड एंड सिक्सटीन रुपीज़ का टारगेट ईजी तरीके से अचीव हो सकता है और लॉन्ग टर्म में भी आपको वही पैटर्न देखने को मिलेगा। सो बढ़ते आगे, अब बात कर लेते हैं एक dividend शेयर की। हीरो मोटो कॉर्पोरेशन लिमिटेड जिसका नाम है, ऑटोमोबाइल सेक्टर का शेयर है। टू एंड थ्री व्हीलर्स कंपनी, यहाँ पर जो गाड़ियाँ है ये बनाने का काम करती है कंपनी। Two thousand five hundred and forty two point fifty rupees के अराउंड शेयर यहाँ पर अगर आप देखो क्लोजिंग देता हुआ नजर आया है। नाइनटीन पॉइंट जीरो फाइव रुपीज़ के अराउंड अगर देखें गिरावट आपको नजर आएगी। और वही अगर देखेगा seventeen Feb twenty twenty three interim dividend company की ओर से अनाउंस किया गया है। सत्रह फरवरी के पहले बाय करोगे तो बिल्कुल पैंसठ रुपये पर इक्विटी शेयर आपको मिलने वाला है, तो बिल्कुल सिक्सटी फाइव रुपीज़ का आपको फ़ायदा होने वाला है। सो गाइस काफ़ी कुछ बातें हो गई हैं इन दोनों कंपनियों को लेकर इस वीडियो में, और dividend शेयर भी हमने डिस्कस किया है। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you.